दोस्तों, ये है Neelu neelima का घर। तो चलिए देखते हैं आगे की कहानी में क्या होता है। कॉलेज वाले भी पागल ही होते हैं, ये नहीं कि होली से पहले ही सब एग्ज़ाम ख़त्म कर दें ताकि बच्चे होली ठीक से खेल सकें। होली के अगले दिन भी पेपर देने जाओ। चल बाबू, मुझे खेत जाना है, तुझे यहीं छोड़ देती हूँ Neelu neelima के पास। Neelu, babuaa को थोड़ी देर पकड़ लो, मैं खेत जा रही हूँ, पाँच मिनट में आ जाऊंगी। मम्मी, मेरे पास समय नहीं है, अभी ट्यूशन के बच्चे भी आने वाले हैं, मैं इसे कैसे संभालूंगी? मैं गई और आई, तेरी दादी ने मटर के बीज मंगवाए हैं, वहीं देने जा रही हूँ। ठीक है मम्मी, इसे मैं पकड़ ले रही हूँ, आप जाओ, लेकिन जल्दी से आना। ये लो Neelima, पकड़ो babuaa को। अपने भाई को नहीं पकड़ सकते, जब भी दो तब कोई ना कोई बहाना बना लेते हैं। माँ जी को लहसुन और मिर्च भी दे देती हूँ, ये भी बो देंगी तो सही रहेगा। इसी में माँ जी ने सब चीज़ रख रखा है, मैं इसे ही लेकर जाती हूँ। चलो जल्दी से चलकर दे आती हूँ, कहीं babuaa रोने ना लग जाए। Neelu neelima, babuaa को डांटना मत, मैं अभी जा रही हूँ और जल्दी से आ जाऊंगी। Neelima, तू ऐसा कर, babuaa को वॉकर में डाल दे, babuaa अकेले खेलता रहेगा, फिर हम दोनों साथ में ही पढ़ाई कर लेंगे। तू सही कह रही है, ठीक है, फिर मैं babuaa को वॉकर में ही बिठा दे रही हूँ। वॉकर में डालने से babuaa खेलता रहेगा और हम दोनों पढ़ाई भी कर लेंगे। चल अब उसको जल्दी से वॉकर में डाल दे और समय मत खराब कर। चल बाबू चल, आराम से खेलते रहना तू। Neelima babuaa को वॉकर में ले जाकर डाल देती है और Neelima जाकर पढ़ाई करने लगती है।
बाबा बाबा मम्मा दीदी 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 मम्मा मम्मा दीदी दीदी।
babuaa वॉकर में इधर उधर घूमता रहता है, तभी ट्यूशन के सारे बच्चे आ जाते हैं।
अरे जल्दी से चलो, दीदी पढ़ रही है, शोर मत करना।
हाँ यार, चलो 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 दीदी आराम से।
चल। अरे आज दीदी घर पर ही है, कोई शोर मत करना, चुपचाप चलकर अपनी सीट पर बैठ जाओ। सही में लीलू दीदी के पेपर भी आ रहे हैं, कहीं इनका मूड खराब हो रही है तो। हाँ भाई चलो भाई बिना शोर मचाए ट्यूशन में बैठ जाते हैं।
हाँ हाँ चलो चलो चलो, जल्दी बैठते हैं, जल्दी से चलो। सभी बच्चे बैठकर पढ़ाई करने लगते हैं। ट्यूशन के बच्चे आ गए, चलकर पढ़ा देती हूँ। Neelima तू बैठकर आराम से पढ़, आज मैं बच्चों को अकेले ही पढ़ा देती हूँ। अरे तुम लोग आज बड़े शांत शांत से हो।
हाँ दीदी पढ़ रहे हैं ना इसलिए।
अच्छा ठीक है, अब सब अपनी कॉपी लेकर होमवर्क चेक करवाओ। जल्दी जल्दी सब अपनी कॉपी लेकर आ जाओ मेरे पास।
ये लो दीदी, सबसे पहले मेरी कॉपी चेक कर लो। दीदी मैंने वन टू थ्री फोर सीख गई हूँ, देखो कितने अच्छे से लिखा है, अब मुझे दूसरा होमवर्क दिया करो।
सब बच्चे कॉपी ले जाकर चेक करवाने लगते हैं। तभी वॉकर से चलते चलते babuaa भी आ जाता है।
दीदी दीदी दीदी। अरे बबुआ ट्यूशन में आ गया।
हगंडा पढ़ाई पर ध्यान दो, बबुआ को खेलने दो, वो अपने आप खेलता रहेगा।
अरे देखो बबुआ उधर चला गया।
सभी बच्चे होमवर्क चेक करवाकर बेंच पर बैठ जाते हैं। सभी बच्चे बबुआ को देख रहे हैं।
बबुआ बाहर जाकर खेलो। ले लो दीदी, ये बाहर नहीं जाने वाला, मैं इसे बाहर छोड़कर आ जाऊं?
ठीक है जाओ, इसे बाहर आंगन में छोड़ आओ।
चलो बाबू चलो आंगन में, मैं तुम्हें आंगन में छोड़ देती हूँ। चलो चलो जल्दी चलो। बाबू तुम यही ठहरो, मैं चली पढ़ने।
हगंडा जैसे ही जाने लगती है वैसे ही बबुआ चीची कर देता है।
लगता है बबुआ ने चीची कर दी, चलकर लीलू दीदी को बता देती हूँ। कितनी तेज बदबू आ रही है बाबू की चीची से, छी मूड ही खराब हो गया। लीलू दीदी लीलू दीदी, बबुआ ने चीची कर दी।
क्या चीची कर दी?
हाँ दीदी, बबुआ ने चीची कर दी।
हे भगवान, अभी तक मम्मी भी नहीं आई, अब चीची धुलानी पड़ेगी। छी, मुझे तो बबुआ की छी से ही उल्टी आती है, मैं अभी छी धुला कर आती हूँ। सारा मूड खराब हो गया, मम्मी को भी अभी जाना था। Neelu जैसे ही चीची धुलाने के लिए जाती है वैसे ही सारे बच्चे Neelu के पीछे पीछे चल देते हैं। चल बबुआ चल, तेरी चीची धुलाऊं। हे भगवान, लगता है बबुआ को दस्त लग गया है, इसने तो पूरा फर्श ही खराब कर दिया।
छी, बदबू आ रही है।
छी, तुम लोग यहाँ क्या करने आए हो? वैसे ही मेरा मूड इतना खराब हो रहा है।
दीदी हम देखने आए आ गए।
अच्छा ठीक है, तो मेरी हेल्प करवाओ, बबुआ का वॉकर खींचकर इधर ले आओ प्लीज। ठीक है दीदी, मैं लेकर आती हूँ। चल तेरी चीची धुलाऊं, तूने मेरे मूड की ऐसी तैसी कर दी। हगंडा जैसे ही बबुआ का वॉकर लेने जाती है वैसे ही फिसल कर गिर जाती है।
हे भगवान, मैं गिर गई।
हगंडा चीची में गिर गई।
मुझे चीची से कोई घिन नहीं आती, मेरा नाम ही हगंडा है। हगंडा यानी जो खूब हगती हो। <laughs> मैं अभी बबुआ को गोद में लेकर छी धुला देती हूँ।
हाँ हगंडा धुला दे, तेरे ऊपर तो वैसे भी बबुआ की चीची लग गई है।
ठीक है दीदी, मैं अभी आ रही हूँ, सब कुछ दो मिनट में ही धो दूंगी। चलो चलो, हम भी देखेंगे हगंडा दो मिनट में कैसे धोती है। हाँ ठीक है, चलो चलो।
हगंडा babuaa की chichi धोने लगती है।
ये देखो, ऐसे फटाफट किया, ऐसे फटाफट किया, ये देखो धुल गया। दीदी babuaa की छी तो धुल गई, आप जल्दी से वॉकर ले आओ, वॉकर भी धो देती हूँ।
ठीक है Haganda maai, मैं जल्दी से लेकर आती हूँ, वो भी धो दो। वॉकर पर भी chichi कर दी, पूरे घर का सत्यानाश कर दिया, जहाँ देखो वहाँ chichi। हगंडा वॉकर को भी जल्दी जल्दी धो देती है।
दीदी वॉकर धुल गया है, अब आप babuaa को वॉकर पर बिठा दो, मैं अपने कपड़े धो लेती हूँ।
चलो babuaa वॉकर पर बैठ जाओ। हगंडा जल्दी जल्दी से अपने कपड़े साफ करती है और खड़ी हो जाती है। चलो अब सब लोग ट्यूशन में चलो और पढ़ाई करो। चल babuaa चल आंगन में, अब दोबारा मत हक दियो वरना कोई धुलाएगा भी नहीं।
चलो भाई चलो, अब पढ़ाई करते हैं। हाँ चलो, आज तो पढ़ाई हुई ही नहीं। कोई बात नहीं, चलो अब जल्दी जल्दी पढ़ेंगे।
सभी बच्चे बैठकर पढ़ाई करने लगते हैं। आज तो बच्चों की पढ़ाई भी नहीं हो पाई, चलो अब जल्दी से पढ़ा देती हूँ। तुम लोगों के पेपर कब से शुरू हो रहे हैं?
दीदी, हो जाएंगे।
एक मार्च से शुरू हो जाएंगे। अच्छा ठीक है, चलो अब पढ़ो। तभी निर्मला आ जाती है। मेरा बाबू वॉकर में खेल रहा है। निर्मला जैसे ही babuaa के पास जाती है वैसे ही babuaa की chichi पर पैर पड़ जाता है और निर्मला धड़ाम से गिर जाती है। हे भगवान, गिर गई। हाँ।
अरे हाँ, गिर गई, अरे चलो चलो चलो, आंटी को जल्दी से उठाओ, चलो चलो।
आंटी, आंटी, आंटी। अरे मम्मी क्या हुआ, कैसे गिर गई, मैं आ रही हूँ। निर्मला जैसे ही उठती है तो निर्मला के मुंह पर chichi लगी रहती है। हे भगवान, शुक्र है मुझे चोट नहीं लगी। <laughs> babuaa की chichi आंटी के मुंह पर लग गई, लग गई।
chichi।
<laughs> मम्मी छी छी। <laughs>
अरे मम्मी का क्या हाल हो गया। <laughs> दोस्तों मेरा तो मुंह ही खराब हो गया।
दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video. Bye bye.